बाराबंकी जिले में वैसे तो खेती किसानी बड़े पैमाने पर की जाती है। यहाँ के किसानों की आय में बढ़ोतरी के लिए राज्य सरकार कई योजनाएँ चला रही हैं ताकि वे खेती में सफलतापूर्वक लाभ ले सके। ऐसे में स्ट्रॉबेरी की खेती पर जिले के किसानों को अनुदान दिया जा रहा है। इस योजना के तहत स्ट्रॉबेरी की खेती करने पर सब्सिडी दी जाएगी। योजना के अंतर्गत स्ट्रॉबेरी की लागत प्रति इकाई एक लाख पच्चीस हजार रुपये निर्धारित की गई है, जिस पर विभाग की ओर से किसानों को 40 प्रतिशत अनुदान दिया जाता है। ऐसे में स्ट्रॉबेरी की खेती के लिए किसानों को कुल पचास हजार रुपये का अनुदान दिया जाएगा। जनपद के किसानों को इस योजना के तहत स्ट्रॉबेरी की खेती में होने वाला खर्च किसानों के खाते में भेजकर उन्हें इस खेती के प्रति प्रोत्साहित किया जाए। इसके लिए किसानों को प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी। किसानों को Direct Benefit Transfer योजना DBT के तहत प्रोत्साहन राशि उनके बैंक खाते में भेजी जाएगी। बागवानी मिशन योजना के तहत किसानों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए विभिन्न लाभकारी कृषि उत्पादनों के लिए पहले प्रशिक्षण दिलाया जाता है। वहीं जिला उद्यान अधिकारी महेश कुमार श्रीवास्तव ने बताया, जनपद के किसान काफ़ी प्रगतिशील हैं। सरकारों की मंशा है कि किसानों की आय को दुगनी किया जाए, उसमें औद्यानिक फसलों का काफ़ी महत्व है। जनपद में बागवानी विकास मिशन योजना संचालित है, जिसमें परंपरागत आधुनिक खेती के साथ विगत दो तीन वर्षों से नई फसलों का उसमें समावेश किया गया है। स्ट्रॉबेरी भी एक महत्वपूर्ण फसल है जो पहले बुंदेलखंड और जिलों में उगाई जाती थी, लेकिन बाराबंकी में तेजी से प्रसारण हुआ है। इस योजना के तहत किसानों को स्ट्रॉबेरी की खेती कराई जाती है। स्ट्रॉबेरी की खेती पर इकाई लागत में एक लाख पच्चीस हजार मानदेय, इसका चालीस प्रतिशत अनुदान एक वर्ष में पचास हजार प्रोत्साहन धनराशि प्रति हेक्टेयर उपलब्ध कराती है। हमारे जनपद में इस वर्ष बीस हेक्टेयर का लक्ष्य निर्धारित है, उसमें पंद्रह हेक्टेयर सामान्य किसानों के लिए, पाँच हेक्टेयर अनुसूचित जात के किसानों के लिए निश्चित किया गया है। किसान इसका लाभ प्राप्त करने के लिए हार्टिकल्चर पोर्टल पर पंजीकरण कराना होगा। उसके बाद प्रथम आओ प्रथम पाओ के आधार पर उनका चयन किया जाता है। फिर उसका सत्यापन कर DBT के माध्यम से उनके खाते में धनराशि निस्तारित की जाती है।
जनपद बाराबंकी में यहाँ के किसान काफ़ी प्रगतिशील हैं और सरकार की मंशा जो किसानों के आय को दुगुनी करने की है, उसमें औद्यानिक फसलों का काफ़ी महत्व है। जनपद में एकीकृत बागवानी विकास मिशन योजना संचालित है, जिसमें परंपरागत औद्यानिक फसलों की खेती के साथ विगत दो तीन वर्षों से दो नई फसलों का उसमें समावेश किया गया है, जिसमें स्ट्रॉबेरी भी एक महत्वपूर्ण फसल है, जो पहले बुंदेलखंड और अन्य जिलों में लगाई जाती थी, लेकिन बाराबंकी में इसका तेजी से प्रसार हुआ है। इस पर राज्य सरकार एक लाख पच्चीस हजार की इकाई लागत को मानते हुए 40 प्रतिशत अनुदान एक वर्ष में कुल पचास हजार रुपये प्रोत्साहन धनराशि के रूप में किसानों को प्रति हेक्टेयर उपलब्ध कराती है। हमारे जनपद में इस वर्ष 20 हेक्टेयर का लक्ष्य निर्धारित है, जिसमें 15 हेक्टेयर सामान्य किसानों के लिए और 5 हेक्टेयर अनुसूचित जात जनजाति के किसानों के लिए निश्चित किया गया है। इसमें किसान को लाभ लेने के लिए उद्यान विभाग की विभागीय website U P horticulture dot G O V dot in पर पंजीकरण कराना अनिवार्य है। पंजीकरण कराने के बाद उनका एक पोर्टल पे स्थान निश्चित हो जाता है और प्रथम आओ प्रथम पाओ सिद्धांत पर उनको चयनित करते हुए योजना का लाभ मुहैया कराया जाएगा। इसी प्रकार दूसरी फसल हमारी ड्रैगन फ्रूट।